चतरपुर से इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला मामदा सामने आया है जहां कड़ाके की सरदी में एक नवजात मासूम को मरने के लिए अस्पताल के बाहर लावारी छोड़ दिया गया इसकी सूचना जैसे ही अस्पताल के बीएमो को लगी वितुरंत मौके पर पहुंचे और बच्चे को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया जिस कड़क्ती ठंड के कारण लोग घरों में रहने को मजबूर है उस ठंड में एक नवजात मासूम को मरने के लिए अस्पताल के बाहर लावारी छोड़ दिया गया इसकी सूचना मिलने पर अस्पताल के BMO मौके पर पहुंचे और नवजात बच्चे को अस्पताल में भरती कराया गया बच्चा ठंड के कारण नीला पड़ गया था अस्पताल में बच्चे के प्रात्मे कुप्चार के बाद उसकी हालत ठीक बताई जा रही है वहीं बच्चे को इलाज के लिए जिल अस्पताल रेफर किया जाएगा BMO का कहना है एक से पहले भी लावारिस हालत में नवजात बच्चों के मिलने की घटनाए सामने आ चुकी है अस्पताल प्रबंदन ने लावारिस नवजात की जानकारी नौगाव थाने में भेजी जिसके बाद पुलिस अस्पताल पहुंची और मामले की जांश शुरू कर दी है आज सुबह च्छे और साथ के बीच में अस्पताल से जो हमारे सीपर रहते हैं उनकी द्वारा बताया गया के एक नवजास शुषू बॉंडडी के बाहर मिलाया जब उसी दौरान डॉक्टर की दौरान डॉक्टर विक्ट्रम सिंगाजबुत थे उनकी दौरान में देश क सब्सक्राइब करें दौरान में दौरान डॉक्टर विक्षित को तत्काल बुला के उसका चालू करा बच्चा स्वास्त है और लगभा कि बच्चा बारा घंटे के अंजर का ही नवजास शुषू है और क्यूंकि उसकी जो कौट थी वह यहीं बच्चे को अब रात में को अब बच्चार होने के बाद स्टेवल होने के बाद बाकाइदा 108 जोड़ा ऑक्सियर के साथ हमारे स्टाफ पुलिस थाने के माध्यां से जिला अस्पताल इसेशियो में बेजा चाल देखिए एक डेड़ दो साल के अंदर गात हमारे यहां तीस से चौछी पांच में घटन मताया थरिख किया गया है कि एक नवजासिसू अस्पताल की पीछे में यह भी उला है उनके दोर्या लाया गया है इसकी डiblि नजञा ने बहरती हैं दोड़ा हैת संद्भाण ह επाहि एक रधेन बाताल की यह देखिय लाए वह समझे का हिखिए जो आपके गाम की पुल्द हम करते हैं सत्य का अन्यवेशा दखल न्यूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल न्यूज